राम, जय हिंद। जितने भी भूतपूर्व सैनिक है, Ex-Serviseman है, पेंशनर है, रिटायर्ड है या पेंशन आने वाले हैं, सभी के लिए टोटल 10 से 11 राज्य की भर्ती मैं आज बताऊँगा। बड़ा अपडेट है, वीडियो को ध्यानपूर्वक सुने। आप हमेशा आप कमेंट्स करते हैं कि हमारे राज्य की भर्ती नहीं है, राजस्थान से, यूपी से, झारखंड से, गोवा से, कई हमारे महाराष्ट्र से, साउथ से, जम्मू कश्मीर से, काफ़ी का मध्य प्रदेश से आता है कमेंट की सर हमारे स्टेट की वैकेंसी बताइए, स्टेट की वैकेंसी बताइए, क्योंकि अदर स्टेट जाने में बहुत ही प्रॉब्लम होती है भूतपूर्व सैनिकों को, क्योंकि वो पहले से ही अन्य प्रदेश में जॉब कर चुके होते हैं, अपनी फैमिली से दूर रहते हैं। तो आज ग्यारह, 10 से 11 मैं जगह की भर्ती लेके आया हूं, जो कि दोस्तों आपको देखने को मिलेगा। तो आप सभी को बता दूं कि वीडियो को ध्यानपूर्वक सुनेंगे। और एक इंपॉर्टेंट चीज, आप सभी वीडियो देखते तो हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं। सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो इससे आपको घाटा ये होगा कि आप अगली वीडियो जब मैं डालूंगा तो आप तक नहीं पहुंच पाएगी। तो आप सब्सक्राइब का एक बटन है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, यहाँ पे पूरी Ex-Serviseman की जॉब बताई जाती है, वेलफेयर की न्यूज बताई जाती है। तो आज ही चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। अपने WhatsApp group में, पेंशन ग्रुप में, जितने भी आपके दोस्त हैं, सैनिक दोस्त हैं, अपने बड्डी को भेजिए, एटलीस्ट अपने बड्डी को तो भेजिए, बड्डी का ख्याल रखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये एक्स पैरामिलिट्री फोर्स वाले भी Apply कर सकते हैं, एक्स पुलिस वाले भी Apply कर सकते हैं, ex army, ex navy, ex air force, मतलब Ex-Serviseman भी Apply कर सकते हैं। तो बड़ी बंपर भर्ती लेके आ गया हूं, सारी जानकारी विस्तार से दूंगा। वीडियो बहुत लेंदी नहीं होगी, इसलिए मैं आपको संक्षेप में जल्दी जल्दी बताने की कोशिश कर रहा हूं। मैं आज सबसे पहले कलकत्ता हाईकोर्ट में भर्ती आई हुई है, पोस्ट का नाम है स्टेनोग्राफर और ग्रेड सी की भर्ती है, टेंथ पास, सत्रह वैकेंसी है, वेस्ट बंगाल के लोग इसमें Apply कर सकते हैं। बारह अप्रैल लास्ट डेट है। उसके बाद मैं बताऊं आपको डीडीसी बैंक में भर्ती आई है, इसमें vehicle driver, computer engineer, junior service server, first division assistant, second division assistant, education ten और ट्वेल्व मांगा गया है, ग्रेजुएट भी है, बीई और एमसीए, 58 वैकेंसी है कर्नाटका। आपकी जो स्टेट की वैकेंसीज होगी वो स्टेट की वैकेंसी आप इसमें देखिएगा। फिर मैं नीचे ऑफिशियल लिंक दे दूंगा आपको, वहां से आप Apply कर पाएंगे और, और भी इसके बारे में जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। मैं संक्षेप में इसलिए बता रहा हूं क्योंकि यहाँ पे 10 से 11 स्टेट को कवर करना है, तो काफी भूतपूर्व सैनिकों के पास समय बहुत कम होती है। तो मैं बस आपको पांच मिनट लेना चाहता हूं जिसमें आपको सारी जानकारी दे दूंगा भूतपूर्व सैनिकों की, जहां जहां भर्ती आई है। फिर आप उस भर्ती के बारे में सर्च मार लीजिएगा या ऑफिशियल वेबसाइट नीचे मैं दे रहा हूं, सभी वैकेंसी का ऑफिशियल वेबसाइट नीचे दिया है, Apply तक कर सकते हैं आप उधर से। और आप सभी को वैकेंसीज का जितना भी नोटिफिकेशन है ऑफिशियली सब नीचे प्रोवाइडेड है। तो भूतपूर्व सैनिकों को मैं बार बार बता दूं कि आप चैनल में सब्सक्राइब लाइक करते रहें, अपना प्यार बताते रहें, ताकि मैं आपको और भी और ऐसी वैकेंसीज लेके आते रहूं। तो आप अभी मैं बल्लारी डीडीसी बैंक में भर्ती आई है, मैंने पोस्ट बता दिया, एजुकेशन दसवीं बारहवीं है, ग्रेजुएट सब पास है, टोटल 58 वैकेंसी, कर्नाटका के लोग Apply कर पाएंगे। 16 अप्रैल 2022 लास्ट इसका डेट है भरने का। बाल बगलकोट में भर्ती है ये डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, जिसमें स्टेनोग्राफर ग्रेड थर्ड की, typist, typewriter, process server, peon की भर्ती है, दसवीं पास केवल हमारे भूतपूर्व सैनिक दसवीं पास Apply कर सकते हैं। टोटल वैकेंसी 54 है। बगल, बगलकोट में भर्ती है, लोकेशन जॉब लोकेशन बगलकोट होगा और लास्ट डेट ऐसी 21 अप्रैल 2022, Apply ऑनलाइन कर सकते हैं, मतलब कि ऑनलाइन ऑफलाइन आप इसके बारे में ज्यादा से ज्यादा प्राप्त करें अगर आपकी भर्ती आप जान रहे हैं तो।
अभी मैं झारखंड की भर्ती बताऊँगा। झारखंड में भर्ती आई है रिम्स में। रिम्स एक हॉस्पिटल है जो कि वहाँ का सबसे बड़ा माना जाता है। सीनियर रेसिडेंट ट्यूटर की भर्ती है, एमबीबीएस विथ या फिर एमजी मेडिकल क्वालिफिकेशन इसमें चाहिए, एमएसडी होना चाहिए या एमडी आपने किया हुआ है या एमएस होना चाहिए या इसका क्वालिफिकेशन या डीएम या एमसीएच किया होना चाहिए। 46 वैकेंसी है झारखंड में है, लास्ट डेट 16 अप्रैल है 2022 है। आगे हम सीपीसीएल की भर्ती आई है, जूनियर इंजीनियरिंग असिस्टेंट की इसमें पोस्ट है, जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट है। इसमें मान्यता आपकी जो योग्यता है वो दसवीं या आईटीआई या डिप्लोमा कुछ भी है तो चलेगा। वैकेंसी ट्वेंटी सेवेंटी टू है। ऑल ओवर इंडिया कहीं भी आपको जॉब कहीं भी मिल सकती है और लास्ट डेट इसकी 14 अप्रैल 2022 है। आगे हम बात करते हैं, ये भी ऑल ओवर इंडिया की भर्ती है, SSC Mts. मैंने इसका ऑफिशियली वीडियो बना दिया, मैं नीचे लिंक भी दे दूँगा। SSC Mts में बहुत बड़ी भर्ती है भूतपूर्व सैनिकों के लिए, इसमें बहुत सारा वैकेंसीज है, तो जितने भी भूतपूर्व सैनिक है वो इसमें Apply कर सकते हैं। जितने भी भूतपूर्व है इसमें Apply कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया बहुत अच्छी वैकेंसी आई है, मैंने इसके बारे में पूरा आपको बता दिया है। जितनी भी मैं आज बता रहा हूँ बहुत अलग अलग राज्य की भर्ती बता रहा हूँ, जहां पे 30 अप्रैल से पहले पहले सबकी लास्ट डेट होगी। इसमें आठवीं, दसवीं और बारहवीं पास होगा, किसी में डिप्लोमा आईटीआई मांगा गया है, तो जो आपका ट्रेड रहेगा उसके अकॉर्डिंग आपका क्वालिफिकेशन रहेगा, ये तो आप भी जानते हो। जैसे कि ex serviceman, ex paramilitary, ex policeman सब भर सकते हैं। और मैं बता रहा हूँ आज से जितने भी बताऊंगा उसको आप ध्यानपूर्वक सुनेंगे और इसको Apply करेंगे। आगे बढ़ते हैं, डब्ल्यूसीडी गुजरात में भर्ती आई हुई है भूतपूर्व सैनिकों के लिए। आंगनवाड़ी वर्कर है, आंगनवाड़ी में आपको आंगनवाड़ी हेल्पर बनना पड़ेगा, बच्चे लोगों का देखभाल करना पड़ेगा, उनका खान पान का ध्यान रखना पड़ेगा। सातवीं और दसवीं पास Apply कर सकते हैं। आठ हजार चार सौ सिक्सटी सेवन पोस्ट है और ऑल ओवर इंडिया कहीं भी आपको Apply मतलब कि जॉब लोकेशन मिल सकती है और चार अप्रैल इसका लास्ट डेट है Apply करने का। आगे बढ़ते हैं, गोवा शिपयार्ड लिमिटेड में भर्ती आई है, मतलब गोवा में इसका जॉब लोकेशन रहेगा। वैकेंसीज 264 है, वेरियस पोस्ट है इसमें। मैं जिसमें बता रहा हूं कि ऑल ओवर इंडिया Apply कर सकते हैं, all over India job location मिलेगा, उसमें आप अलग स्टेट से भी Apply कर सकते हैं। लेकिन काफी जो मैं स्टेट्स बता रहा हूं वो स्टेट्स वाले डिमांड करते हैं कि सर हमारे राज्य की बताइए, इसलिए मैं आपको आपके राज्य की भर्ती बता रहा हूं। एक चीज आपसे कहना चाहता हूं, एक सेकंड लगेगा कि आप भर्ती को पूरा नहीं सुनते हो, पूरा नहीं सुनोगे तो आपको जानकारी हासिल नहीं होगी, जानकारी हासिल नहीं होगी तो आप सही से भर नहीं पाओगे, सही से भर नहीं पाओगे तो आपका एडमिट कार्ड नहीं आएगा, क्योंकि ओवर राइटिंग या आप कोई डॉक्यूमेंट लैप्स कर देते हो। बहुत सारे भूतपूर्व सैनिकों की जो रिक्वायरमेंट हो तो पूरी नहीं कर पाते हैं। मैंने बताया था पीपीओ में या अपना डिस्चार्ज बुक में, अपना क्वालिफिकेशंस में या सेल्फ असिस्टेंट करना है, सेल्फ असिस्टेंट करके आप नहीं भेजते हो तो वहां से आपका एडमिट कार्ड नहीं आएगा। तो जो ऑफलाइन भर्ती है वाले ध्यान देंगे। अगर आपको कोई तरह का क्यूरी, डाउट या आपका कुछ भी आपको समस्या होती है तो समाधान है उसका। नीचे WhatsApp का लिंक दिया हुआ है, मैं वहां डायरेक्ट Ex-Serviceman से बात करता हूं, डायरेक्ट उनसे साझा करता हूं कि प्रॉब्लम से। अगर आप कोई ऐसा भूतपूर्व सैनिक सुन रहा होगा इस वीडियो को, उनको पता होगा कि मैं यहाँ पे डायरेक्ट उनको भर्तियां बताता हूँ। WhatsApp के थ्रू हमारा चैनल भी, मतलब कि हमारा WhatsApp groups भी है जहाँ पे मैं उनको प्रोवाइड करता हूँ, वो पर्सनल कमेंट करते हैं, मैं उनको भी जवाब देता हूँ। तो आप सभी जरूर गोवा शिपयार्ड, गोवा से जो भी बिलोंग करते हो, वेरियस पोस्ट है, BTech, diploma, post graduate, MBA किया हुआ, सीए किए हुए या बीई या आईटीआई या एसएससी या एनसीवीटी आपने किया हुआ है तो आप Apply कर सकते हैं। 264 वैकेंसीज है, लोकेशन आपको गोवा में मिलेगा। लास्ट है 28 अप्रैल 2022। आगे बात करते हैं, केपीएससी में भर्ती आई है जिसमें जेई की भर्ती है, इलेक्ट्रिशियन की भर्ती है, जूनियर इंजीनियर की है, ऑपरेटर की है और हेल्थ इंस्पेक्टर की भर्ती है, जिसमें दसवीं आईटीआई डिप्लोमा कुछ भी है तो एक चीज मांगा गया है, उसके हिसाब से आपको पोस्ट मिलेगी। दो चार सौ दस इसमें टोटल वैकेंसीज है। जॉब लोकेशन कर्नाटका में होगा। 29 अप्रैल 2022 इसकी लास्ट डेट है, तो आप जाओ, नीचे लिंक दिया हुआ है, आराम से इसके बारे में देखो कैसे करना है Apply, क्योंकि इस वीडियो में अगर मैं हर चीज बता दूं तो बहुत ही लेंथी हो जाएगा। अगले बार से मैं पर्टिकुलर हर एक वैकेंसीज की वैकेंसीज की बारे में बताऊंगा, हर एक पर्टिकुलर वैकेंसी की बताऊंगा बात में, तो आप जरूर चैनल के साथ जुड़े। कुछ नहीं करना है, नीचे एक रेड कलर का बटन है, सब्सक्राइब बस करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, बस इतना सा काम करना है। आगे बताऊं तो आज की दोस्तों हमने जो केपीएससी के बारे में बात की, गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के बारे में बात की, डब्ल्यूसीडी गुजरात के बारे में बात की, एसएससी के बारे में बात की, उसके केसीपीएल के केसी केपीसीएल के बारे में बात की, रिम्स झारखंड के बारे में बात की, बगलकोट के बारे में बात की, जो बालक बगलकोट और फिर बल्लारी डीडीसी बैंक के बारे में बात की, हमने कलकत्ता हाईकोर्ट के बारे में बात की। तो आशा और उम्मीद है मुझे कि आप जितने भूतपूर्व सैनिक है इस पे Apply करेंगे। और एक नेक्स्ट वीडियो लेके आऊंगा जिसमें 10 और स्टेट की है जो छूट गई है, अभी 10 और स्टेट में बताऊंगा। उससे पहले आप सभी को और एक इंपॉर्टेंट न्यूज दे दूं कि जितने भी भूतपूर्व सैनिक है इस वीडियो को देख रहे हैं, यहाँ पे railway, MES, CSD, ECHS, state police, जिला सैनिक बोर्ड, राज्य सैनिक board, security guard, DSC, bank guard, RBI, warden, DGR की भर्ती सबसे पहले सरल और सटीक शब्दों में बताई जाती है। तो आज ही आप चैनल के साथ जुड़ें और इन सब चीज का लाभ उठाएं। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, हर एक भूतपूर्व सैनिक इसमें आ सकते हैं और इस चीज का फायदा उठा सकते हैं। यहाँ पे आपको जानकारी के साथ साथ कैसे आवेदन करना है, कैसे PDF डाउनलोड करना है, फ्री में PDF भी प्रोवाइड की जाती है, WhatsApp के थ्रू बात भी करता हूं मैं, ठीक है। तो इसी के साथ मैं अपने शब्दों को विराम देता हूँ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।